उत्तरा खंड का ऐसा मंदिर जिसमें मौजूद माता की मूर्ती दिन में तीन बार अपना रूप बदलती है जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं माधारी देवी की जो की मूर्ती सुबह में एक कन्या की तरह दिखती है फिर दोपहर में युवती और शाम को एक बूढी महिला की तरह नजर आती है यह नजारा वाकई हैरान कर देने वाला होता है माधारी का यह मंदिर जील के ठीक बीचों बीच स्थित है देवी काली को समर्पित इस मंदिर के बारे में माननेता है कि यहां मौझूद माधारी उत्तराखंड के चार धाम की रक्षा करती है इस माता को पहाडों और तीर्थ यात्रियों की रक्षक देवी माना जाता है कहते हैं कि माधारी के मंदिर को साल 2013 में तोड़ दिया गया था और उनकी मूर्ति को उनके मूल स्थान से हटा दिया गया था इसी वजह से उस साल उत्तराखंड में भयानक बाढ़ाई थी जिसमें हजारों लोग मारे गये थे माना जाता है कि धारा देवी की प्रतिमा को 16 जून 2013 की शाम को हटाया गया था और उसके कुछ ही घंटों बाद राज्य में आपदा आये था